Hello friends, welcome back to the channel. Friends, आज हमारे सामने है Bajaj Pulsar N two fifty और आज हम कंप्लीट रिव्यू करने वाले हैं इस बाइक का और हम चेकआउट करेंगे कि क्या इसका प्राइस है एंड क्या इसकी इंजन स्पेसिफिकेशंस है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए एंड जो चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब हम करते हैं इसका review start. Bajaj Pulsar N two fifty two variants में आती है। एक स्टैंडर्ड जिसका प्राइस है one lakh forty four thousand nine hundred and second जो वेरिएंट है इसका वो ऑल ब्लैक में आता है जिसका प्राइस है one lakh forty nine thousand nine hundred. Front से देखने पे ये बाइक काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लगती है। जो इसका फ्रंट प्रोफाइल का जो लुक बनाया गया है हेडलाइट का, वो रोबोटिक डिज़ाइन इसका दिया गया है जिसमें कि टू डी आर एल्स इसमें ऑफर किए गए हैं और all L E D headlamp setup इसमें प्रोवाइड किया गया है। साथ में जो ग्राफिक्स दिए गए हैं वो भी इसके लुक को और भी ज़्यादा इम्प्रूव बनाते हैं। फ्रंट में आपको थर्टी सेवन एम एम के टेलीस्कोपिक सस्पेंशन इसमें देखने को मिलते हैं और जो मडगार्ड पे जो ग्राफिक्स दिए गए हैं वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और इसमें dual-channel ABS आता है गाइस। यस, ये इसकी आप बैजिंग देख सकते हैं। साथ में दोनों ही साइड में इसमें रिफ्लेक्टर्स देखने को मिलते हैं। फ्रंट में थ्री हंड्रेड एम एम की इसमें डिस्क ब्रेक दी गई है। साथ में ट्यूबलेस टायर इसमें ऑफर किए जाते हैं। टायर की जो प्रोफाइल है वो हंड्रेड एटी सेवनटीन सेक्शन की इसमें दी जाती है। साइड प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो इसमें पल्सर की बैजिंग दी गई है। साथ में साइड में भी ग्राफिक्स इसमें देखने को मिलते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं टू फिफ्टी सी सी का single cylinder four stroke oil cooled engine जो कि मैक्सिमम पावर जनरेट करता है twenty four point five P S at eight thousand seven hundred fifty R P M और जो इसकी मैक्सिमम टॉर्क है वो twenty one point five N M at sixty five hundred R P M. इस बाइक में आपको साइड में गियर मार्किंग भी ऑफर की जाती है। साथ में इसमें सेंटर स्टैंड दिया जाता है और साइड स्टैंड भी इसमें ऑफर किया जाता है। रेयर में फुट रेस्ट इसमें ऑफर किया जाता है। साथ में सारी गार्ड भी इसमें मिलता है। ऐसे कुछ इसमें साइड प्रोफाइल व्यू मिलता है और जिसमें कि n250 की आप साइड में ग्राफिक्स भी इसमें देख सकते हैं। साथ ही इसमें रेयर में ग्रैब हैंडल और रेयर में tail lamp with turn indicators, नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर इसमें ऑफर किए जाते हैं। रेयर टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो इसमें hundred and thirty by seventy seventeen section के इसमें टायर मिलते हैं। वहीं गाइज इस बाइक में आपको रेयर में मोनोशॉक विद नाइट्रॉक्स सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट अगर इसकी रेयर डिस्क ब्रेक की बात की जाए तो इसमें आपको टू थर्टी एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है और जो अलॉय व्हील्स का जो इसका डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा रखा गया है, मैट ब्लैक में ही मिलता है। इस बाइक को स्पोर्टी लुक देने के लिए कुछ पॉइंट्स का भी ज़रूर ध्यान रखा गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो एग्जॉस्ट है उसका साइज़ काफ़ी छोटा रखा गया है इसको स्पोर्टी लुक इन्हेंस करने के लिए। इसकी अगर कर्व वेट की बात करूँ तो इसमें 162 केजी का मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस इसमें 165 mm की ऑफर की जाती है और जो सीट हाइट है वो 795 mm की इसमें मिलती है। 14 लीटर की इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर की जाती है और जो इसकी सीट की कुशनिंग है वो भी काफ़ी डिसेंट रखी गई है। राइडर के लिए जो सीट है वो थोड़ी सी नीची रखी गई है, थोड़ी हैंडलिंग परफेक्ट बनाने के लिए, और जो इसका राइडिंग पोस्चर है वो काफ़ी अच्छा रखा गया है इसमें। इस बाइक में एक प्लस पॉइंट मुझे ये भी लगा कि इसमें चार्जिंग का भी ध्यान रखा गया है, इसमें यूएसबी पोर्ट ऑफर किया जाता है।
अगर आप लेफ्ट साइड के हैंडल की अगर स्विचेस की बात करें तो इसमें turn indicators, horn and headlight और पासिंग के लिए कंट्रोल्स इसमें ऑफर किए जाते हैं। अगर राइट हैंड साइड के हैंडल की बात करें तो इसमें engine kill switch and electric start button इसमें ऑफर किया जाता है। अब हम चेकआउट करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को। इस टाइप की इसमें टू कीज़ ऑफर की जाती है। जैसे ही अब हम इसका इग्निशन ऑन करते हैं तो इसमें मल्टी कलर में इसमें डिस्प्ले दी गई है और काफ़ी ब्राइट लगती है। डे टाइम में भी आप इजीली इसको देख सकते हैं, अच्छी तरह से ये विजिबल होती है। एंड इसमें ऑल नेसेसरी इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। एनालॉग में इसमें आरपीएम मीटर मिलता है और साथ में डिजिटली इसमें स्पीडोमीटर आप चेक कर सकते हैं, जैसे कि tachometer, odometer, trip meter, fuel gauge और एडिशनल इन्फॉर्मेशन जैसे gear indicator, fuel efficiency, range indicator, smart fuel reading, distance to empty and इसमें क्लॉक जैसी इन्फॉर्मेशन डिजिटली आप चेक कर सकते हैं। साथ ही इसमें साइड स्टैंड एंड एबीएस की इंडिकेशन भी इसमें दी गई है और जो सारे स्विचेज है वो इल्यूमिनेटेड दिए गए हैं। डे टाइम में भी आप इनको ईजिली इल्यूमिनेशन देख सकते हैं इनकी। जैसे अब हम इसका इग्निशन ऑन करते हैं तो जो डे टाइम रनिंग लाइट है वो इस तरीके से इसमें विजिबल होती है। ये इसकी फ्रंट डीआरएल है। अब हम देखते हैं कि इसके रेयर में किस टाइप की इसमें देखने को मिलती है टेल लैम्प। तो इस टाइप की इसमें टेल लैम्प ऑफर की जाती है। दोस्तों ये था complete review Bajaj Pulsar N two fifty का। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with new bike, new updates. Till then good bye.